नमस्कार दोस्तों and welcome back to my channel First Investment. दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कि कल हमें कौन से स्टॉक्स पे ट्रेड लेना है, प्लस निफ्टी बैंक निफ्टी का क्या सिनेरियो रह सकता है। सो, सबसे पहला स्टॉक जो मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ वो है ग्रासिम एंड हम लोग ग्रासिम में बाय करने के लिए सोच रहे हैं। सो, ग्रासिम पे अगर मैं आप लोगों को एनालिसिस बताता हूँ, so let me zoom out, okay, या जूम इन। सो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ग्रासिम का जो ट्रेंड है इट्स राइट नाउ अपवर्ड, ठीक है। ग्रासिम का ट्रेंड है अपवर्ड, ठीक है। अब आप यहाँ देख सकते हैं कि जब भी अपने प्रीवियस हाई को ब्रेक करता है, सो प्रोबेबली हम लोग देखते हैं कि वहाँ पर ब्रेक करने के बाद एक बार रीटेस्ट लेता है एंड हाइस पे हाइस बना रहा है, कंटिन्यूसली न्यू हाइस बना रहा है, एंड दोबारा प्रीवियस हाई को ब्रेक करने के बाद नीचे, एंड दोबारा प्रीवियस हाई को ब्रेक करने के बाद नीचे, एंड दोबारा यहाँ से ऊपर जा रहा है। सो प्रोबेबली जो इसका ये प्रीवियस हाई है इसे भी ये अल्टरनेटिवली ब्रेक कर सकता है क्योंकि अभी एक कंटिन्यूएशन पैटर्न के अंदर ट्रेड कर रहा है। सो या we can go for a buy in this particular stock above 804.5। ये जो पर्टिकुलर आपको रेड ग्रीन कलर की कैंडल दिख रही है इसके ऊपर जब तक ये नहीं निकलेगा, और प्रोबेबली लगता है कि कल इसके ऊपर निकल के क्लोजिंग भी दे सकता है। सो, अगर 804.5 के ऊपर ही सस्टेन करता है तो या we can go for a buy in this particular stock Grasim Industries. Next stock is IOC. IOC पे भी बाय करने की सलाह दी जा रही है आप लोगों को यहाँ पे। Uh, let me zoom out this stock. या सो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सबसे पहली बात तो इस साइड एंड दिस साइड एक डबल बॉटम टाइप सिनेरियो बना था, एंड आप देख सकते थे कि ये मल्टीपल सपोर्ट्स थे। ये लाइन जैसे ये सपोर्ट ब्रेक हुआ, ब्रेक होने के बाद यहाँ पर रीटेस्ट हुआ एंड रीटेस्ट होने के बाद एक शार्प फॉल हुई। सो, मतलब जब सपोर्ट ब्रेक होता है that becomes resistance, everybody knows that, I have already explained a lot. जब सपोर्ट ब्रेक हुआ है तो वो रेजिस्टेंस बन गया एंड सेकेंड टाइम उसने रेजिस्टेंस को फेस करा एंड उसके ऊपर जाके क्लोजिंग देने में कामयाब रहा। मतलब एट, एट्टी फोर पॉइंट फिफ्टीन एक रेजिस्टेंस लेवल था, बट उसके ऊपर जाने में इसने क्लोजिंग दे दी है। सो यार it's good right now for a buy. आप यहाँ पर एक बाय पोजीशन बना सकते हैं। अब आप देख सकते हैं कि बीच में कहीं पर भी हर्डल्स नहीं है एंड अब ये प्रॉबेबली आराम से 88 से लेके 91 के बीच तक आराम से जा सकता है, मतलब ऑलमोस्ट 3 टू 5 पॉइंट्स की मूवमेंट आराम से दे सकता है। सो या we can go for a buy in this IOC. Levels आप लोगों को प्रोवाइड करवा दिए जाएंगे। एंड अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे Discord Server पे ज्वाइन नहीं करा तो यार डिस्क्रिप्शन पे नीचे लिंक है Discord Server ज्वाइन होने का, आप जाके हो सकते हैं। कम्युनिटी सर्वर है जहां पर आप लोग फ्रीली बात कर सकते हैं और आपके सारे क्वेश्चंस के जवाब दिए जाएंगे। प्लस आप लोगों को डेली चार्ट एनालिसिस भी प्रोवाइड होती है मल्टीपल पीपल्स और ट्रेडर्स के थ्रू। सो आप लोगों को डेफिनेटली वहाँ कुछ सीखने को मिलेगा। So next stock is Allcargo.
या अल्कागो लॉजिस्टिक बाय करने की सलाह दी जा रही है। देख सकते हैं कि पर्टिकुलर स्टॉक एक ही ट्रेंड को फॉलो करता है और ये मैं आप लोगों को बहुत बार एक्सप्लेन कर चुका हूँ स्टॉक को। एक स्ट्रॉन्ग मूवमेंट आई, यहाँ पर एक रेंज के अंदर गया, ब्रेकआउट दिया, एक फिर एक रेंज के अंदर गया, ब्रेकआउट दिया एंड दोबारा एक रेंज के अंदर गया एंड दोबारा ब्रेकआउट दिया एंड दोबारा एक रेंज के अंदर आ चुका है। सो प्रोबेबली इसका भी एक ब्रेकआउट आ सकता है, अगर प्रोबेबली कल नहीं आता तो परसों तक आ सकता है एंड इसको आप अपनी वॉच लिस्ट में रख सकते हैं, बट ब्रेकआउट पर ही बाय इनिशिएट करेगा। एक सेकेंड इंपॉर्टेंट बात, एक फॉल के बाद इसने देख सकते हैं यहाँ पर एक बेस बनाया है, एक कैंडल डेली कैंडल की है। सो यहाँ पर इसने मल्टीपल, मतलब एक महीना हम मान के चल सकते हैं 15 से 20 दिन यहाँ पर ये हॉल्ट करा, एक बेस बनाया एंड बेस बनाने के बाद जाके इसने यहाँ पर आज ब्रेकआउट दिया है। सो या इसने ब्रेकआउट दिया है, अच्छे वॉल्यूम्स के साथ दिया। हम यहाँ पर एक बाय इनिशिएट करके चल सकते हैं। एक छोटा सा हर्डल जो इस लेवल पे आता है वो जैसी ब्रेक हो जाएगा 123.2 के आसपास का है अभी trade, it's right now trading at 122.80। जैसे ये 123.20 के ऊपर जाएगा सो या we can go for a buy. आप कर क्या सकते हो कि 123.2 के ऊपर 15 मिनट्स की कैंडल अगर क्लोज करती है सो या you can go for a buy in this particular stock. Okay, so next stock is Polycab. Polycab में आप देख सकते हैं कि एक शार्प रैली आई, एक शार्प रैली आई, इसने एक पोल क्रिएट करा एंड पोल क्रिएट करने के बाद हम देख रहे हैं कि ये एक रेंज के अंदर चला गया। So this pattern is called pennant pattern, ये एक पेनेंट पैटर्न है, ठीक है, बट इसको मैं ज़्यादा परफेक्टली कंसीडर नहीं करूंगा। It's a high reliable pennant pattern, but मैं इसको ज़्यादा अच्छे से कंसीडर नहीं करूंगा बिकॉज आप देख सकते हैं कि यहाँ पर इस रेंज के अंदर, इस ट्रायंगल के अंदर जितनी ग्रीन कैंडल नहीं है उससे maximum time 3 times 4 times हम लोग देख रहे हैं कि रेड कैंडल्स हैं। 1 2 3 4 5 6 7 8 9, 9 red candles and 3 green candles. तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर थोड़ी सी अपॉर्चुनिटी कम है कि यहाँ कर ये नीचे ऊपर की तरफ ब्रेक करता है तो शायद हम लोगों को एक फॉल्स देखने को मिल सकता है, ठीक है, या फिर नीचे ब्रेक करने के चांसेस थोड़े ज़्यादा हो सकते हैं, या it's a high reliable pennant pattern, but we have to observe the chart, we have to see the psychology of a chart and then we can go for a trade. Okay, so what हमें हमें करना क्या है, एक बार इसके ऊपर ब्रेकआउट होने दो, सस्टेन करने दो। अगर कल ब्रेकआउट देता है सो आप लोग क्या कर सकते हो, 2:45 पीएम के पास, 2:45 पीएम अराउंड आप देख सकते हो कि अगर अभी भी ये ब्रेकआउट इस ट्रायंगल पैटर्न के ऊपर क्लोजिंग दे रहा है तो या आप लोग बाय इनिशिएट कर सकते हो, बट अगर इसके ऊपर क्लोजिंग नहीं देता सो यहाँ पर एक थोड़ा सा रिस्क बढ़ सकता है। Okay, so last stock is जेन या जेंसर टेक्नोलॉजी। सो यहाँ पर आप देख सकते थे कि ये भी एक रेंज के अंदर काम कर रहा है एंड रेंज के अंदर का एक ब्रेकआउट दे चुका है, पर ब्रेकआउट भी मैं इसलिए सजेस्ट नहीं कर रहा, मतलब बाय करने के लिए ऑलरेडी सजेस्टेड है। बट आप देख सकते हो एक शार्प रैली आई, यहाँ पर इसने तीन दिन हॉल्ट करा एंड जैसे ही हॉल्ट का ब्रेकआउट देगा अराउंड 188 पे, सो यहाँ पर एक सडन मूवमेंट हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं और ये प्रीवियस अपने हाइस तक जा सकता है, जो कि फर्स्ट हाई ये है एंड सेकंड हाई ये है एंड फोर्थ हाई ये है, ठीक है। First second third, sorry third, तीन टारगेट्स हम लोग एक्सपेक्ट करके चल सकते हैं, 192, 197 एंड ऑलमोस्ट 200, 205 के। बट हमें वेट करना है 188 अबव की क्लोजिंग के लिए। सो अगर यहाँ पर ये थी पांच स्टॉक्स की analysis, let me explain Nifty and bank Nifty. So मैंने निफ्टी और बैंक निफ्टी आपको ऑलरेडी एक्सप्लेन कर रखा था, आप यहाँ देख सकते हैं कि ये एक सडन मूवमेंट थी, उसके बाद हॉल्ट करा। सो इस पैटर्न को हम लोग कहते हैं फ्लैग पैटर्न, ये एक बुलिश फ्लैग पैटर्न होता है, ठीक है, and it's a medium reliable pattern, ये एक मीडियम रिलायबल पैटर्न है। जैसे ही मीडियम रिलायबल पैटर्न का ब्रेकआउट आया, एग्जैक्ट हमें पता था कि इस टारगेट तक जा सकता है, बिकॉज ये टारगेट्स फाइंड करने के लिए जो पॉसिबिलिटीज़ होती हैं वो बहुत रेयर होती हैं, बहुत कम लोगों को पता होता है। एंड अभी इसका जो मैं मान के चल रहा हूँ फॉर एग्जांपल कि मुझे लगता है कि 12,800 के ऊपर ये क्लोजिंग नहीं दे सकता। 12,800 के ऊपर अगर इसने क्लोजिंग दे दी तो हम लोगों को कोई ट्रेड नहीं लेना, ना सेल का ना बाय का। जो नेक्स्ट दिन कैंडल बनेगी, जो नेक्स्ट डे कैंडल बनेगी, अगर नेक्स्ट डे इसके ऊपर बनती है तो या हम लोग बाय की तरफ जाएंगे, बट अगर नेक्स्ट डे वो 12,800 के नीचे क्लोज कर जाती है कैंडल, सो हम लोग वहां पर क्लियरली अपनी शॉर्ट पोजीशंस को इनिशिएट करके चल सकते हैं। बट अभी भी आप देख सकते हैं कि जो हाईएस्ट पॉसिबल रिवर्सल है वो आ सकता है 12,780 से लेके 12,830 के आसपास। इस 50 रुपीज़ की रेंज के अंदर एक रिवर्सल आ सकता है निफ्टी के अंदर। सो हम लोगों को कल ट्रेड नहीं लेना, अगर हम लोगों को ट्रेड लेना है तो हम लोग एक बार सेल साइड में लेंगे अगर अपॉर्चुनिटी मिलती है। बाय साइड में इस पर कोई ट्रेड नहीं है निफ्टी के अंदर। बाय साइड में अगर क्लोजिंग भी दे देता है तो भी हम लोग ट्रेड नहीं लेंगे। नेक्स्ट दिन हमें वेट करना है for this particular index to close above 12,830 और below 12,780, then we'll make our decision. Okay, अभी दोबारा बता देता हूं, कोई ट्रेड नहीं है, सेल साइड में ट्रेड ले सकते हो अगर इस पॉइंट से एक रिवर्सल आता है 5 मिनट्स 15 मिनट्स कैंडलस्टिक चार्ट्स पे, बट बाय हमें नहीं करना है। Okay, similar to bank Nifty, bank Nifty भी अब बाय नहीं है, इट्स प्रोबेबली अब यहां से एक सेलिंग आ सकती है। Selling in the sense, I am not saying correction, मैं कह रहा हूं एक रिट्रेसमेंट आ सकती है। सो अगर मैं बैंक निफ्टी आप लोगों को एक बार लेकर चलता हूं, just wait a minute, it's Nifty bank. Okay, so yeah, just open this particular index.
क्योंकि निफ्टी बैंक पे अगर हम लोग फिबोनाची का यूज़ करेंगे, सो फिबोनाची पे अगर हम लोग मंथली चार्ट ओपन करते हैं, जो भी हाई था एक बॉटम था उसका फिबोनाची ड्रॉ करते हैं, सो जो आज की इसने क्लोजिंग दी है twenty eight thousand, twenty nine thousand आसपास की, सो वो था 78.6% का फिबोनाची रिट्रेसमेंट, जहाँ से पॉसिबली एक रिवर्सल्स हमें फाइंड होने को मिलते हैं। सो वहाँ पर ही आया था। उसके बाद हम लोग देख रहे थे कि वहाँ पर टेस्ट करता था, एक सौ रुपये की दोबारा करेक्शन आ जाती थी मार्केट पर अगर आप फाइव मिनट्स का चार्ट ओपन करेंगे। सो अभी चार्ट ओपन हो नहीं रहा, बट आप लोगों को देख सकते हैं, और वहाँ पर हम लोग बैंक निफ्टी को भी शॉर्ट करने के बारे में सोच सकते हैं। Okay, so bank Nifty Nifty के आप लोगों को लेवल्स प्रोवाइड करा दिए गए हैं, प्लस आपको स्टॉक्स प्रोवाइड करवा दिए गए हैं। होप आप लोग अगर ट्रेड ले सो आप लोग सेफ लें, एंड क्योंकि कल का दिन थोड़ा सा वॉलेटाइल हो सकता है मेरे हिसाब से, मुझे लगता है, क्योंकि कल मेक और ब्रेक इवन लेवल है, क्योंकि एग्जैक्ट अपने रेजिस्टेंस पे दोनों आ चुके हैं, एग्जैक्ट अपने रेजिस्टेंस पे। अगर उसके ऊपर जाता है तो वो एक फॉल्स ब्रेकआउट में सजेस्ट कर सकता हूँ, मैं बाय की तरफ नहीं जाऊँगा जब तक नेक्स्ट डे उसके ऊपर क्लोजिंग नहीं मिलती है, या फिर मैं एक शॉर्ट इनिशिएट करूँगा। ठीक है, सो इसी के साथ मैं वीडियो को एंड करता हूँ। Hope you all like it. अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई तो please give a thumbs up to this video, और आप मुझे चैट बॉक्स पे या कमेंट सेक्शन पे बता सकते हैं कि आप लोगों को ये हमारी एनालिसिस कैसी लग रही है, और आप लोग इसके अलावा क्या क्या एनालिसिस चाहते हैं, या बहुत लोग वेट कर रहे हैं कि मैं एक स्विंग ट्रेड लेकर आऊँ chart of the week. So मैं डेफिनेटली फ्राइडे को एक चार्ट ऑफ द वीक लेकर आऊँगा, आप लोगों के सामने प्रेजेंट करूँगा। सो मैं मिलता हूँ आप लोगों से कल अगली वीडियो पे। मैं shivansh bhasin साइनिंग ऑफ।